जय हिंद दोस्तों, welcome to VijayPath education Palampur. मैं आज आपके सामने एक बार फिर से एक Army का सैंपल पेपर आपके लिए मैं लेके आया हूँ। ये आपका सैंपल पेपर मंडी एआरओ के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। मंडी एआरओ के लिए आपका सैंपल पेपर है ये, जिसमें आज हम पूरे के पूरे अग्निवीर जीडी के 50 के 50 क्वेश्चन हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। जिस टाइप से आपका क्वेश्चन यहाँ पे रहता है साइंस, जीके, मैथ और रीजनिंग का, ये जो आपकी टोटल क्वेश्चन है 50 क्वेश्चन, ये किस टाइप से आपसे पूछे जाते हैं, तो इन्हीं क्वेश्चन के ऊपर आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं किस टाइप के आपके क्वेश्चन रहते हैं। और अब जो है वो अग्निवीर का थोड़ा सा लेवल जो है वो भी अब आने लगा है। वैकेंसी जो है वो काफ़ी हद तक आपने देखी होगी, वो आ, कम होती जा रही है Army अग्निवीर की। तो आपकी तैयारी जो है वो लगभग हंड्रेड एंड वन परसेंट होनी चाहिए, ताकि आपके जो आपका पेपर है उसमें आपको कोई फेल ना कर सके। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। लाइक आप ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सो, सबसे पहला जो आपके पास यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, साथ साथ में आप क्वेश्चन को सॉल्व करते चलें। वर्तमान में पार्शिया को किस नाम से जाना जाता है? तो आपको यहाँ पे ये बताना है कि वर्तमान में पार्शिया को किस नाम से जाना जाता है। तो पार्शिया को जो है वो ईरान के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, लोकसभा के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ये आपको यहाँ पे बोला गया है, प्रथम महिला अध्यक्ष की बात यहाँ पे आपको बोली गई है कि प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी। यहाँ पे फीमेल की बात कर रहे हैं तो पहली महिला अध्यक्ष थी, उनका नाम था मीरा कुमार। ऑप्शन बी इनका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं, लौंग का द्वीप किसे कहा जाता है? तो लौंग का द्वीप जो है ये कहा जाता है जंजीबार को। ऑप्शन बी जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके पास दिया गया है, साबरमती आश्रम की स्थापना कब की गई थी? तो आपको बताना है कि महात्मा गांधी जी के द्वारा जो एक आश्रम बनाया गया था साबरमती आश्रम, उसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1915 में जो है वो उनके द्वारा साबरमती आश्रम की स्थापना की गई थी और 1915 में ही उनको केसर ए हिंद, ये आपको ध्यान में रखना है, केसर ए हिंद की उपाधि जो है वो भी उनको 1915 में ही दी गई थी। क्वेश्चन नंबर पांचवें की बात करते हैं, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? जो आपका यहाँ पे बिल्कुल स्टैटिक जीके जो आपका रहता है, स्टैटिक जीके का मतलब है जो आपका फिक्स जीके है, मतलब जो कभी चेंज नहीं होता, जैसे कि सबसे पुरानी चीज़, सबसे नई चीज़, सबसे बड़ी, सबसे लंबी, सबसे छोटी, सबसे ऊंची, इस प्रकार के जो आपके क्वेश्चन है ये अब धीरे धीरे Army के एग्जाम में जो है वो कहीं ना कहीं पे अगर आप देखेंगे तो वो सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही पूछे जाते हैं। पहले इनकी बेटे सेवेंटी टू एटी परसेंट रहती थी, लेकिन अब जो है स्टैटिक जीके जो है आपका बिल्कुल कम पूछा जाता है। अलग-अलग नए टाइप के क्वेश्चन जो है वो निकल के आए हैं Army के लिए भी। तो इसके लिए अगर आपने Vijaypath Education का बूस्टेड पैक अगर आपने नहीं लिया है, जिसमें आपको Army अग्निवीर के बूस्टेड क्वेश्चन आपको मिल, मिलेंगे, जिसमें डेली का आपका एक मॉक पेपर रहता है, तो वो भी आप यहाँ से ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप मैसेज करें और वहाँ पे आप मैसेज करके लिखें कि मुझे जो है वो बूस्टेड कोर्स चाहिए, तो आपसे जो है वो जल्दी ही वहाँ पे कॉल के थ्रू या मैसेज के थ्रू आपसे कांटेक्ट किया जाएगा और आपको बूस्टेड क्वेश्चन जो है वो प्रोवाइड करवाए जाएंगे। सो भारत का सबसे ऊंचा जो बांध है ये है आपका टिहरी बांध। कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं टिहरी बांध किस राज्य में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सिल्ली पॉइंट का संबंध किस खेल से है? तो सिली पॉइंट का संबंध है क्रिकेट से। इस टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं कि कौन सा खेल जो है वो किससे संबंधित है। सिली पॉइंट जो है वो आपका जुड़ा हुआ है क्रिकेट से। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की बात करते हैं, गोदान उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो गोदान जो एक बुक लिखी गई है वो किसके द्वारा लिखी गई है? तो मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। साथ साथ में क्वेश्चन को सॉल्व करते चलें अपनी नोटबुक में। ये जैसे आपकी नोटबुक है तो यहाँ पे क्वेश्चन जो है one two three four five six ऐसे लिखते चलें और आगे इसको टिक करते चलें। साथ साथ में जो आपने ऑप्शन सोचा है, जैसे पहले का ऑप्शन बी है, दूसरे का बी है, तीसरे का बी है, तो इसको आप टिक करते चलें कि लास्ट में आप अपना स्कोर चेक करें कि कितने क्वेश्चन आपके जो है बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहते हैं। कम से कम आपके 35 से ज़्यादा क्वेश्चन अगर आपके रहते हैं तो आपकी मंडी आरओ Army जीडी के लिए आपकी सीट जो है वो बिल्कुल कंफर्म है। क्वेश्चन नंबर एट है, निर्वाचन मतदान कौन करवाता है? निर्वाचन को जो है वो मतदान कहा जाता है। तो मतदान जो है वो किसके द्वारा करवाया, करवाया जाता है? निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाया जाता है। इसमें सरकार का चुनाव होता है, आपके पंचायत का चुनाव होता है, तो ये निर्वाचन कमीशन, इलेक्शन कमीशन के द्वारा जो है वो इसे हैंडल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, ये स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, धान का कटोरा किस राज्य को कहा जाता है? तो भारत में ये पूछा गया है, धान का कटोरा जो है वो छत्तीसगढ़ को हम कहते हैं। आपको ध्यान में रखना है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा प्याज होता है और भारत में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी जो है वो कर्नाटक में पाई जाती है। अगर मैं मोटे अनाज की बात करूं, मोटा अनाज का मतलब है जैसे कि चना, बाजरा, ये सारे जो है वो राजस्थान में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। सो करेक्ट ऑप्शन जो है धान का कटोरा वो है आपका छत्तीसगढ़। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, भारत की सबसे पुरानी रेल सॉरी तेल रिफाइनरी कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर आपका रहेगा डिगबोई। कमेंट में ज़रूर बताएँ डिगबोई किस राज्य में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ आपके पास दिया गया है, स्वतंत्र भारत का प्रथम गैर कांग्रेसी राज्य कौन सा था? तो आपसे पूछा गया है स्वतंत्र भारत का पहला ऐसा कौन सा गैर कांग्रेसी राज्य रहा था, तो उसका नाम है केरल। और केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम। ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? काफी अच्छा क्वेश्चन है, यूनिक क्वेश्चन है। उन्नीस सौ इक्यावन में जो है वो मिस वर्ल्ड जो चैंपियनशिप होती है उसका जो है वो शुभारंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, सबसे पहली बोलती फिल्म कौन सी है? तो ऐसी कौन सी फिल्म है जो सबसे पहले बोलती फिल्म के नाम से जानी जाती है, मतलब कि उसमें ऑडियो के साथ आ, आ, मतलब ऑडियो विजुअल वे में जो है वो बताया गया था, ऑडियो इसमें डाली गई थी, तो उस फिल्म का नाम था आलम आरा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, पृथ्वी के कितने प्राकृतिक उपग्रह हैं, कितने नेचुरल सैटेलाइट हैं? तो वो है सिर्फ और एक, सिर्फ और सिर्फ एक, और उसका नाम है मून यानी कि चंद्रमा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, पृथ्वी पर कितने महाद्वीप हैं? तो पृथ्वी पर जो है वो टोटल सात महाद्वीप हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन ये जो आपका क्वेश्चन है ये आपके जिस तरीके से आपकी ब्रांचेज होती हैं उसमें ये टूट जाता है। अगर आप यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं तो महाद्वीप की संख्या आती है चार। अगर आप कोई स्टेट का एग्जाम दे रहे हैं जैसे कि पीएससी का कोई एग्जाम है या एचपीएसएससी का एग्जाम है तो महाद्वीप की संख्या रह जाती है पाँच। और अगर आप टेंथ लेवल या प्लस टू लेवल के एग्जाम दे रहे हैं जैसे कि Army का हो गया, आपका कोई क्लरिकल का हो गया, तो महाद्वीप की संख्या आती है सात। ये आपको ध्यान में रखना है, जिस टाइप का आपका पेपर है उसी के हिसाब से आपके महाद्वीप की संख्या रहती है। वैसे टोटल जो है वो सात हैं, लेकिन अगर हायर स्टडी की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ चार ही काउंट किए जाते हैं। उसके बाद जनरल साइंस की स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बोला गया है, मानव कंकाल की आयु का पता कैसे लगाते हैं? तो अगर किसी की डेड बॉडी अगर मिलती है तो उसके अगर कंकाल का पता लगाना हो कि ये कितने साल पुराना है तो उससे उसके लिए विधि का उपयोग किया जाता है, उसको बोले उसको हम बोलते हैं कार्बन डेटिंग। तो ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करते हैं हम यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है वो आपके पास दिया गया है, शरीर का तापमान कहाँ पर नियंत्रित होता है? तो शरीर का जो तापमान है, हमें जो सर्दी लगती है, ठंडी ठंडी लगती है, या हमारा माइंड जो है वो किस तरीके से सोचता है, तो वो हमारा है हाइपोथैलेमस। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन नंबर 18 है, चाल का सूत्र बताएं। चाल का सूत्र क्या होता है? मतलब कि स्पीड का सूत्र होता है दूरी बटा समय। तो ऑप्शन ए जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं। रक्त सॉरी कार्बन मोनोक्साइड तथा नाइट्रोजन गैस के गैसीय मिश्रण को क्या कहा जाता है? जब कार्बन मोनोक्साइड मतलब कि CO के साथ नाइट्रोजन गैस अगर मिला दी जाए, N2 मिला दी जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है प्रोड्यूसर गैस। ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को कौन नियंत्रित करता है? तो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को जो है, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहती है तो वो किसके कारण रहती है? इंसुलिन के कारण। और इंसुलिन में कौन सी धातु पाई जाती है? जिंक। अगर जिंक हमें प्रॉपर ना मिले इंसुलिन के द्वारा तो उसके लिए फिर हमें इंसुलिन की कमी हो जाती है और उसके लिए जो है फिर हम इंसुलिन के इंजेक्शन लगाना स्टार्ट कर देते हैं। और जब इंसुलिन हमें प्रॉपर ना नहीं मिलती है तो हमें फिर जो है वो ब्लड शुगर की बीमारी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं। 300 केल्विन का सेल्सियस में मान क्या होगा? आपको जो है वो 300 केल्विन को सेल्सियस में चेंज करना है तो आपको जो है वो इसका फॉर्मूला जो है वो पता होना चाहिए। मैं यहाँ पे फॉर्मूला जो है वो लिख देता हूँ। डिग्री सेल्सियस से, सॉरी केल्विन से हमें कैसे डिग्री सेल्सियस में चेंज करना है, K minus two seventy three upon five और सी अपॉन फाइव, ये इसका फॉर्मूला है। फाइव से फाइव कैंसिल आउट हो जाता है। ये आपको यहाँ पे फॉर्मूला थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन ये फॉर्मूला जो है वो चार बेसिकली स्केल जो है आपकी, इसमें केल्विन, डिग्री सेल्सियस, रीमर और फारेनहाइट, इन चारों स्केल्स को ये कवर करता है। तो यहाँ पे 300 केल्विन का जो है वो मान जब हम निकालेंगे तो यहाँ पे आपको के की जगह 300 भरना है, 300 में से 273 चले जाएंगे तो 27 डिग्री आपके पास यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर रहेगा। I hope आपको यहाँ तक जो है वो समझ में आ रहा है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 की बात करते हैं। मानव तंत्र में कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? तो वो है आपके पास गैस्ट्रिन। गैस्ट्रिन जो है एक पाचन एंजाइम नहीं है। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं। अमरूद में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो अमरूद में पाया जाता है विटामिन ए, और विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करते हैं। पानी में कौन कौन से तत्व पाए जाते हैं?
पानी में कौन कौन से तत्व पाए जाते हैं? तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो है ये किसमें पाए जाते हैं? पानी में पाए जाते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है क्योंकि पानी का फॉर्मूला क्या है? H2O, तो इसमें हाइड्रोजन भी है ऑक्सीजन भी है। क्वेश्चन नंबर 25 है, चौक का रासायनिक सूत्र क्या है? जो हम चौक का यूज करते हैं ब्लैक बोर्ड में लिखने के लिए, उसका सूत्र क्या है? तो C A O C O three, C A C O three, option D जो है वो इसका राइट आंसर है। और ये देखिए विटामिन से जो मैंने अभी आपको कमेंट करने के लिए बोला था उसी टाइप से क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिया गया। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? तो बी सिक्स का रासायनिक नाम जो है वो है, यहाँ पे आपके पास राइबोफ्लेविन, थायमिन, बायोटीन, यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर है पायरोडॉक्सिन। पायरोडॉक्सिन जो है वो विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम है। 27 की बात करते हैं, कौन सा एक यौगिक नहीं है? यौगिक का मतलब है कंपाउंड, कंपाउंड नहीं है। तो सिलिकॉन जो है वो आपका एक एलिमेंट है, ये एक कंपाउंड नहीं है। कंपाउंड का मतलब होता है किसी ना किसी चीज का मिक्सचर, और सिलिकॉन जो है वो प्योर है इसलिए वो एक एलिमेंट है। ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या है? लुमिनस इंटेंसिटी का यूनिट क्या है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर रहेगा ल्यूमेन, ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। अगला काफी अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 29, आतिशबाजी के दौरान हरा रंग किसके कारण दिखाई देता है? जब भी आपने देखा होगा हम पटाखे फोड़ते हैं तो हरा रंग जो है वो हमें दिखाई देता है, तो वो किसके कारण रहता है? वो रहता है बेरियम के कारण। और लाल रंग जो है, अगर मैं रेड कलर की बात करूं तो लाल रंग रहता है स्ट्रोंशियम के कारण। ये आपको ध्यान में रखना है, लाल रंग किसके कारण रहता है? स्ट्रोंशियम के कारण। रेड कलर जो है वो रहता है स्ट्रोंशियम के कारण। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, कौन सा पदार्थ अजैविकीय नहीं है? अजैविकीय नहीं है तो वो है आपका कागज, क्योंकि कागज जो है वो इजीली हमारा डिजॉल्व, या फिर हम इसको लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं कि इजीली हम उसको जला देते हैं, ये इजीली गल जाता है। उसके बाद मैथ की सेक्शन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में आपको बोला गया है दो हज़ार रुपये का तीन वर्ष में, तीन वर्ष आठ महीने में, यहाँ पे आपके पास जो है वो आ, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला आप यहाँ पे लगाएंगे P R T into hundred करके। तो जब भी आप फॉर्मूला यहाँ पे लगाएंगे तो प्रिंसिपल आपके पास दिया गया है कितना, यहाँ पे मैं इसको इरेज कर लेता हूँ, यहीं पे मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करवा दूंगा। प्रिंसिपल आपके पास दिया गया है दो हज़ार रुपये। उसके बाद अगर बात करें तीन वर्ष आठ महीने, तो आपको ध्यान में रखना है जब भी महीनों की बात आती है उसको हमेशा साल में चेंज करना पड़ता है। यहाँ पे तीन वर्ष आठ महीने इस पूरे के पूरे वैल्यू को आप किस में चेंज करें, इसको आप महीनों में चेंज करें। तो एक साल में बारह महीने, दूसरे साल में फिर से बारह महीने, तीसरे साल में फिर से बारह महीने, तो तीन सालों में हो गए आपके छत्तीस महीने और आठ महीने और हैं तो छत्तीस और आठ कितने हो गए? चवालीस महीनों की बात की गई है। इन सभी महीनों को साल में चेंज करना है तो डिवाइड करते हैं ट्वेल्व से। यहाँ पे रेट कितना बताया गया है? छः प्रतिशत और नीचे आएगा आपके पास सौ। अब इसको आपने काउंट करना है, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, छः से आपका कट जाएगा ये दो बार, दो से बीस कटेगा दस बार, दस को चवालीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा चार सौ चालीस। ऑप्शन बी जो है वो आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की बात करते हैं, साठ का साठ प्रतिशत कितना होगा? ये तो इजी है, साठ आपने लिखा और इसका साठ प्रतिशत निकालने के लिए साठ प्रतिशत हंड्रेड ओपन कर दिया, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, छः को छः से गुणा करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा छत्तीस। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, यदि एक आदमी किसी काम को बारह दिन में करता है, दूसरा चौबीस दिन में करता है, तो दोनों मिलके उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? तो यहाँ पे साथ में इसको सॉल्व कर लेते हैं। आपको बोला गया है यहाँ पर कि जो एक आदमी है वो काम करता है कितने दिन में पूरा? बारह दिन में पूरा। यहाँ पे ए जो है वो काम कर रहा है बारह दिन में पूरा, बी जो है वो काम कर रहा है चौबीस दिन में पूरा। आपको एलसीएम लेना है, एलसीएम आएगा चौबीस, बारह के पहाड़े में जाएगा चौबीस दो बार और चौबीस के पहाड़े में जाएगा एक बार, तो दो और एक कितने हो गए? तीन। मतलब एक दिन में कितना काम हो रहा है? तीन। काम करना कितना है टोटल? चौबीस काम करना है। एलसीएम आपका चौबीस है तो चौबीस काम आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा तीन, तो ये कट के आपके पास आंसर आएगा आठ दिन। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की बात करते हैं, आपको सॉल्व करना है ये x plus three x plus four. तो पहले x को x के साथ मल्टीप्लाई करेंगे आप यहाँ पे, तो आपके पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर। फिर इस x को चार के साथ आपने मल्टीप्लाई करना है तो आपके पास कितना बनेगा फोर एक्स। फिर इस थ्री को आपने इस x के साथ करना है तो आपके पास आएगा कितना तीन एक्स, और फिर इस तीन को करना है चार के साथ, तो चार को तीन से करेंगे बारह, ये आपके पास बनेगा एक्स स्क्वायर। चार और तीन कितने सात एक्स और प्लस के बारह। तो आपका ऑप्शन कौन सा यहाँ पे जो है वो फिट हो रहा है, तो वो है आपके पास option number one, option A जो है वो आपका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की बात करते हैं।
आपको बोला गया है आठ संख्याओं का औसत 21 है, यदि एक नई संख्या जोड़ दी जाए जो कि है 12 तो नया औसत क्या होगा। यहाँ पे आठ संख्याएं हैं, उनका औसत दिया गया है 21, इसका मतलब योग कितना होगा, मल्टीप्लाई करेंगे आठ एकम आठ, आठ दूने सोलह, तो आठ संख्याओं का योग कितना बन रहा है एक सौ अड़सठ। एक नई संख्या आ गई, कौन सी आ गई, नौवीं, तो कितना उसमें बढ़ता है, बारह बढ़ जाता है, मतलब कि ये आपके पास आएगा जीरो आठ और ये एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी, मतलब कि नौ संख्याओं का योग कितना है एक सौ अस्सी। तो एवरेज का फॉर्मूला योग डिवाइडेड बाय टोटल नंबर, तो एवरेज कितनी आ गई बीस। तो ऑप्शन आपका राइट आंसर रहेगा बी जो कि है बीस। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की बात करते हैं। रेलगाड़ी की गति आपको दी गई है, फॉर्मूला आप लगाएंगे speed is equal to distance over time की। स्पीड आपके पास दी गई है बानवे पॉइंट चार, पॉइंट हटाया नीचे आ गया दस, ये आपकी स्पीड आ गई, लेकिन ये है किलोमीटर पर आवर में, मीटर पर सेकंड में जाना है तो फाइव बाई एटीन कर देंगे। और दूरी आपको निकालनी है, डिस्टेंस ऊपर है, और 20 मिनट, तो मिनट में तो हम लिख नहीं सकते, तो आपको यहाँ पे कितना लिखना है, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा फिर सेकंड में, तो 20 मिनट ये आगे और सेकंड में जाने के लिए इंटू सिक्सटी करेंगे। सारी वैल्यू को आप सॉल्व करें, यहाँ से जो डी की वैल्यू आपके पास निकल के आएगी वो है आपके पास तीस आठ सौ मीटर, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की बात करते हैं, जो आपका थर्टी सेवन है, यहाँ पे अंडर रूट आपको ओपन करना है। तो जब भी आप इस अंडर रूट को ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पॉइंट ओपन करना है, तभी आपका अंडर रूट जो है वो ओपन हो पाएगा और इजी क्वेश्चन आपका यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। आपके पास दिया गया है ग्यारह, नब्बे और पच्चीस। जब आपने पॉइंट हटाया तो नीचे आएंगे आपके पास टोटल चार जीरो, अंडर रूट यहाँ पे लगा दिया, इन चार जीरो का तो आपके पास बन जाएगा सौ। अब आपने ब्रेक करना है ग्यारह नब्बे पच्चीस, पच्चीस आपका टूटता है कितने में, पाँच में, और ग्यारह नब्बे जो है वो आपका टूटता है चौंतीस में। ये आपकी एक ट्रिक है, अगर आपने अभी तक इस ट्रिक को फॉलो नहीं किया है तो यहाँ पे मैं लिंक डाल दूंगा ऊपर आई बटन के ऊपर, तो वहाँ से आप इस ट्रिक को जो है वो फॉलो कर सकते हैं, कैसे आप यहाँ पे स्क्वायर जो है वो निकाल, स्क्वायर रूट जो है आप इजीली निकाल सकते हैं। इस हंड्रेड का यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे तो आपके पास बन जाएगा थ्री पॉइंट फोर फाइव, जो कि ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है आपके पास, यदि x बराबर है बाय है तो x का बाय कितने प्रतिशत है। अब आपको यहाँ पे पता चल रहा है एक्स बराबर है बाय, मतलब जितना एक्स उतना ही बाय है, तो प्रतिशत कितना होगा, बराबर, तो हंड्रेड प्रतिशत यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की बात करते हैं। थर्टी नाइन जो है उसमें आपको क्या चीज़ बोली गई है, थर्टी नाइन की जब अगर हम बात करें तो थर्टी नाइन में आपको बोला गया है कि <clears throat> माध्यिका के बारे में आपको बताना है, मीडियन के बारे में। तो जब भी मीडियन निकाला जाता है पहले हमेशा असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा जाता है। पहले छोटी वैल्यू लिखेंगे तो सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है इस सीरीज में, अट्ठाईस है। उसके बाद छोटी वैल्यू हमारे पास आएगी पैंतीस, उसके बाद आएगी अठतीस, उसके बाद आएगी फिर चवालीस, फिर आएगी हमारे पास पचास, फिर आएगी हमारे पास पचास पॉइंट आठ और लास्ट में आएगी पचपन। तो आपको क्या करना है, स्टार्टिंग और लास्ट, स्टार्टिंग लास्ट, स्टार्टिंग और लास्ट काटते चलना, जो बीच में वैल्यू बचती है वही आपका क्या रहता है, माध्यिका रहता है 44। यदि बीच में दो संख्याएं बचती हैं तो उन दोनों को प्लस करना है और डिवाइड बाय टू करना है, वही आपकी माध्यिका रहती है। क्वेश्चन नंबर 40 जो है वो रेशो के चैप्टर से लिया गया है। आपको तीन को पंद्रह से गुणा करना है और एक्स को पाँच से गुणा करना है, तो आपके पास बनेगा पाँच एक्स बराबर है पाँच को तीन से करेंगे पैंतालीस, पाँच से पैंतालीस कटेगा तो आंसर आएगा आपके पास पंद्रह। उसके बाद सॉरी यहाँ पे पाँच से पैंतालीस जब काटेंगे तो आंसर आएगा नाइन, ना कि पंद्रह। सॉरी यहाँ पे मैंने गलती कर दी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव। हाँ, उसके बाद फोर्टी वन है, दो सौ छप्पन को जो है वो फोर में ब्रेक करना है, रूट फोर है इसका, तो दो सौ छप्पन जो है वो आपका टूटता है चार गुणा चार गुणा चार गुणा चार, मतलब सोलह और सोलह, दो सौ छप्पन, तो ऊपर तो आएगा चार, तो ऑप्शन डी भी हो सकता है, ऑप्शन बी भी हो सकता है। थ्री फोर थ्री ये टूटता है सात गुणा सात गुणा सात, तो इसका राइट आंसर रहेगा option D. Question number forty two है, औसत आपको निकालना है छः चार सात दस और आठ, तो औसत का फॉर्मूला आप सभी को पता है, sum divided by total number, तो आपको ऐड करना है छः और चार दस हो गए, फिर दस आपके बीस, बीस और सात सत्ताईस, सत्ताईस और अट्ठाईस पैंतीस, पैंतीस divide by total number one two three four five, पैंतीस को पाँच से डिवाइड करेंगे तो आंसर आपके पास आ जाएगा सात। इस तरीके से आप जो है वो अपना औसत यहाँ पे निकाल सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर 43 की बात करते हैं। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, यूनिक क्वेश्चन है। 43 में बोला है पाँच क्रमिक सम संख्याओं के एक सेट का योग 140 है। ये थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। पाँच क्रमिक संख्याएँ मैंने लिख ली, यहाँ पे सॉल्व करता हूँ। X एक संख्या है, दूसरी संख्या आएगी x प्लस टू। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सम संख्या बोला गया है। ये दूसरी संख्या आ गई, फिर आएगी x प्लस फोर, ये तीसरी, x प्लस सिक्स चौथी और x प्लस एट, ये पांचवी संख्या आ गई। पाँच सम संख्या आएगी क्रमिक की, क्रमिक का मतलब कॉन्टिन्यू वे में चलने वाली, और उन सभी का योग कितना आता है? 140। अब उन अगली पाँच संख्याओं के सेट का योग कितना होगा, ये आपको बोला। तो यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे, ये एक, ये दो, तीन, चार और पाँच, ये बन गया आपके पास कितना, पाँच एक्स प्लस चार और दो छः, छः छः बारह, बारह और आठ कितने, बीस, बराबर है एक सौ चालीस। ये आपके पास बचेगा पाँच एक्स बराबर है बीस, उस तरफ जाएँगे तो माइनस हो जाएँगे, ये पास बचेगा एक सौ बीस, पाँच से एक सौ बीस कट गया तो एक्स कितना आ गया चौबीस, मतलब ये एक्स कितना था चौबीस, चौबीस से अगली नंबर ये कौन सा था छब्बीस, ये था अट्ठाईस, ये वाला था आपके पास तीस और ये था आपके पास बत्तीस। इसका मतलब बत्तीस तक तो आपकी संख्या हो चुकी है। अगली पाँच संख्याएँ कौन सी आएगी क्रमिक वाली, तो वो आपके पास आएँगी चौंतीस, उसके बाद आएगा आपके पास छत्तीस, फिर आएगा अठतीस, फिर आएगा चालीस और लास्ट में आएगा बयालीस। तो इन सभी का योग जो है वो आपका कितना बनता है 190, जो कि ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। आई होप आपको ये सारा का सारा जो भी मैंने अभी आपको क्वेश्चन कराया वो आपको क्लियर है। उसके बाद अगले इस पे चलते हैं। अगला जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, छोटी से छोटी संख्या आपको बतानी है। यहाँ पर छोटी से छोटी आपको संख्या बतानी है। एलसीएम का आपका क्वेश्चन रहेगा ये, लेकिन हम इसको हिट एंड ट्रायल के मेथड से जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। आपको यहाँ पे बोला गया है ऐसी कौन सी छोटी से छोटी संख्या है जो चौबीस सत्तानवे में जोड़ने पर योगफल पाँच छः चार तीन से पूरी तरह से विभाजित हो जाए। तो पहले आप इसमें सैंतीस जोड़ सकते हैं, उसके बाद आप तेरह जोड़ सकते हैं, उसके बाद आप तेईस जोड़ सकते हैं, उसके बाद आप तैंतीस जोड़ सकते हैं। उस तरीके से आप कर सकते हैं। या फिर जब भी आप एलसीएम लें तो पाँच छः चार और तीन का आप एलसीएम लेंगे, पाँच छः चार और तीन का आपने एलसीएम लिया तो इस सभी का एलसीएम आएगा साठ। साठ से आप क्या करेंगे, इसको भाग कर देंगे चौबीस से सत्तानवे को, तो ये आपका कटेगा पहले चार से 240, ये आ गया नौ, ये आ गया सात, फिर जाएगा एक से, फिर आएगा ज़ीरो, सात और तीन, और इन दोनों का गैप आपका कितना रहेगा तेईस का, तो आपका राइट आंसर भी कितना है तेईस, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 45 आपके पास दिया गया है, औसत आपको बताना है, तो औसत जो है वो सभी, इन सभी संख्याओं को आपको क्या करना है, सम करना है और डिवाइड बाय कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और डिवाइड बाय एट करना है। तो जब भी मैं इनको सम करूंगा तो मेरे पास जो है सम करके कितना यहाँ पे मेरे पास आएगा, वो आएगा थ्री एट ज़ीरो एट, और टोटल संख्याएं हैं आठ, इसलिए आठ से कट के 476, ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 46 की हम यहाँ पे बात करते हैं। आपको बोला गया है घंटे और मिनट की सुई के बीच चार बजकर चौबीस मिनट पर कितने डिग्री का कोण बनेगा। तो इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला रहता है, वो फॉर्मूला है हमारे पास eleven by two minute minus thirty into R, ये इसका फॉर्मूला यहाँ पे दिया गया है। तो इलेवन बाय टू मिनट कितना दिया गया है मेरे पास, तो मिनट है 24 मिनट, मैंने यहाँ पे 24 लिख लिया, minus thirty into R, R मतलब कि घंटे कितने दिए गए हैं चार, तो चार आ गया, दो से कट जाएगा ये बारह, बारह को ग्यारह से गुणा किया तो मेरे पास बनेगा कितना 132, और चार को तीन से किया तो ये आ जाएगा 120, 132 में से 120 चले गए तो कितने डिग्री का कोण बचा, 12 डिग्री का कोण मेरे पास बचा। क्वेश्चन नंबर 47 आपके पास दिया गया है, मैड का एक कोड है जे एक्स ए, तो जब आप देखेंगे एम ए डी को बोला गया है जे एक्स ए, तो एम से तीन पीछे जे, ए से तीन पीछे एक्स और डी से तीन पीछे ए। तो वैसे ही आपको किसका बताना है, आर यू एन का। आर के तीन पीछे क्या आता है, आर से पीछे क्यू, फिर पी और फिर आता है ओ। यू के तीन पीछे जाएंगे, यू से पीछे टी, फिर एस और फिर आएगा आर, और एन के तीन पीछे जब जाएंगे तो पहले आएगा एम, फिर एल और फिर आएगा के, ओ आर के। ऑप्शन बी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 48 में बोला गया है आपके पास एक सीरीज जो है वो यहाँ पे दी गई है, कौन सी सीरीज है उसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। ये जो आपके पास यहाँ पे सीरीज है, साथ साथ में आप सॉल्व करते चलें, चेक करें कि कितने क्वेश्चन आपके जो है वो यहाँ पे बिल्कुल सही जो है वो रहे हैं। जल्दी ही हम मैथ और रीजनिंग के सेशन को भी यहाँ पे जल्दी ही लेकर आने की पूरी कोशिश करेंगे। सीरीज आपके पास दी गई है 12, बहत्तर गैप और उसके बाद है चौदह चालीस और एक है चार तीन दो ज़ीरो। तो ये आपको पता चल जाना चाहिए, मल्टीप्लाई का ही रूल यहाँ पे लगा है क्योंकि स्टार्टिंग की वैल्यू छोटी है, लास्ट वाली काफ़ी बड़ी है। बारह को छः से करेंगे बहत्तर, यहाँ पे अगर मैं छः से करता हूँ तब बात नहीं बन रही है, पाँच से करूँगा तो आएगा तीन सौ साठ, तो सीरीज बन गई इंटू सिक्स इंटू फाइव, तो यहाँ पे इंटू फोर, तो ये इससे बिल्कुल फिट हो जा रहा है, तो इसलिए 360 जो है वो मेरा राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद 49 क्वेश्चन में बोला गया है ये डायरेक्ट आपको 984 का कोड ढूंढना है। 9 यहाँ पे है तीसरे नंबर पे, तो तीसरे नंबर पे आ गया क्या, एस। फिर है एट, एट है पहले नंबर पे तो आ गया टी, और उसके बाद है फोर, फोर कौन से नंबर पे है, सेकंड लास्ट नंबर पे तो आ गया ई, एस टी ई, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। लास्ट क्वेश्चन है आज के इस पेपर का। अनिल ने एक पार्टी में एक लड़की की तरफ संकेत करते हुए कहा, अनिल ने क्या बोला, वह मेरी माँ, मतलब कि बोल कौन रहा है, अनिल ने बोला, ये अनिल आ गया। अनिल ने बोला कि मेरी जो मम्मी है, ये इसकी मम्मी आ गई, मेरी मम्मी के पोते, पोता कौन होता है, बेटे का बेटा, ये उसका बेटा आ गया, पोते के पोते की पत्नी है, मतलब ये जो है ये इसकी कौन है, वाइफ है, वाइफ है तो ये खुद क्या बन जाएगा, हस्बैंड। ये वो अनिल था और ये वो लड़की थी। तो बोला है लड़की से क्या रिश्ता, मतलब ये लड़की इसको क्या बोलेगी, तो ये वो लड़की है, ये इसका पति है, बी जो है इसका पति, और ये उसके पापा, तो ये उसको क्या बोलेगी, ये उसको बोलेगी ससुर। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। I hope आपको ये सारी की सारी वीडियो जो है वो अच्छी लगी है। इस पूरे पेपर का आपको जो है वो सॉल्यूशन जो है वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ में अगर आप हमारे मॉक टेस्ट पेपर परचेज करना चाहते हैं तो www.vijaypatheducation.com पर जाएं। वहाँ पे Army अग्निवीर ये Army जीडी के क्वेश्चन पेपर आप बाय कर सकते हैं। 200 के आसपास उसका आपका प्राइस रहता है, जिसमें आप कूपन कोड लगा के 25% तक आप डिस्काउंट जो है वो प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें आपके 200 से ज़्यादा मॉक पेपर रहते हैं, चैप्टर वाइज क्वेश्चन रहते हैं, बाइलिंगुअल आपका ये मॉक रहते हैं, जिससे थ्रू आप अपनी तैयारी जो है वो काफ़ी बेहतर तरीके से कर सकते हैं। इस पैक में आपको ई बुक्स भी आपको हमारी मिलेंगी। www.vijaypatheducation के ऊपर आप जाकर पीडीएफ के सेक्शन में जब आप क्लिक करेंगे, जब भी आपने अगर Army जीडी का बैच आपने अगर एनरोल किया है तो साथ में आपकी उसकी ई बुक सारी की सारी जो है वो भी ओपन हो जाएंगी। वैलिडिटी इसकी रहती है हमारी थ्री मंथ की, तो टाइम वेस्ट आप ना करें, जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ें। अगर कोई भी आपको कन्फ्यूज़न है तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ आप जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप के ऊपर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉल आप कर सकते हैं, वहाँ पे आपकी सारी जो कन्फ्यूज़न है उसको ख़त्म कर दिया जाएगा। लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।